So hey guys, welcome to our channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे सैतामा इनु टोकन के बारे में। सैतामा के माइग्रेशन को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आई है, उसके बारे में बात करेंगे। सैतामा के माइग्रेशन को कौन सा एक्सचेंज सपोर्ट कर रहा है उसके बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम बात करेंगे कि माइग्रेशन जब फिनिश हो जाएगा, जब माइग्रेशन का काम कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद हमें सैतामा के प्राइस में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा, सैतामा का प्राइस अप जाएगा या सेफमून की तरह डाउन जाएगा, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बात कर लेते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं गेट डॉट आई पहला एक्सचेंज बन चुका है जो कि सैतामा के वर्जन टू को सपोर्ट कर रहा है, वर्जन टू की माइग्रेशन को सपोर्ट कर रहा है। तो काफ़ी अच्छी बात है, जिसकी वजह से इन्होंने अपनी ट्रेडिंग को नाइन्थ जून तक क्लोज कर दी है। तो काफ़ी अच्छी बात है। अब इसे देख के जितने बाकी एक्सचेंजों पर जहां पर सैतामा लिस्टेड है वो भी बहुत जल्द अनाउंसमेंट कर देंगे कि माइग्रेशन को हम भी सपोर्ट कर रहे हैं। तो काफ़ी अच्छी बात है। अब चलिए बात कर लेते हैं कुछ और भी अपडेट के बारे में। तो जो कि यहाँ पे सैतामा की तरफ से यहाँ पे इन्होंने बताया है कि the migration to Saitama version two is happening, don't worry with the chart drop और प्राइस। मतलब इन्होंने बताया है कि जब माइग्रेशन हो रहा है तो इसका प्राइस एंड थोड़ा सा चार्ट में हमें डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। तो इसका क्या मेन रीजन है, किस वजह से सैतामा का प्राइस डाउन हो सकता है, तो चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो गाइस आपको पता होगा कि सैतामा शायद पंद्रह से सोलह एक्सचेंजों पर अभी तक लिस्टेड है। तो जितने एक्सचेंजों पर सैतामा लिस्टेड है वहाँ पर माइग्रेशन का प्रोसेस हो रहा होगा, जिसकी वजह से ट्रेडिंग क्लोज हो जाएगी। तो जब ट्रेडिंग क्लोज हो जाएगी तो वहाँ पर वॉल्यूम नहीं जा पाएगा एंड वहाँ पर ट्रेडिंग भी नहीं होगी, तो जिसकी वजह से सैतामा का प्राइस धीरे धीरे से डाउन होता हुआ दिखेगा। क्योंकि अभी शायद एक ही ऐसा एक्सचेंज है, शायद यूनिस्वैप है, जहां पर ट्रेडिंग हो रही है। इसके अलावा जितने भी एक्सचेंजों पर सैतामा लिस्टेड है वहां पर ट्रेडिंग क्लोज कर दी गई है। तो इस वजह से सैतामा के प्राइस में आपको डाउनफॉल देखने को मिलेगा। जब इसका माइग्रेशन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद धीरे धीरे करके सैतामा का प्राइस अप होता हुआ आपको दिखेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। जैसे माइग्रेशन के टाइम आपको ये नहीं सोचना है कि माइग्रेशन का हो रहा है हम अच्छा पैसे लगा दें जिसकी वजह से सैतामा का प्राइस अच्छा खासा पंप करेगा। तो इस वजह से आपको पैसे नहीं लगाना, क्योंकि माइग्रेशन के बाद कोई भी कॉइन हो उसका प्राइस डाउन हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर ट्रेडिंग क्लोज हो जाती है कुछ दिनों के लिए, जिसकी वजह से ट्रैफिक आना बंद हो जाता है एंड उसका प्राइस डाउन हो सकता है। तो इस तरीके की हमें अपडेट अभी देखने को मिली है। तो आपको इस बात पर ध्यान रखना है कि आपको ज़्यादा पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है अभी जब इसमें माइग्रेशन का प्रोसेस हो रहा है। जब माइग्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद अपने रिसर्च के अनुसार आप इसमें थोड़ा बहुत पैसे लगा सकते हैं, क्योंकि तब उसके बाद थोड़ा सा इसके प्राइस में हमें अप देखने को मिलेगा। तो बस आज के वीडियो में नहीं, सैतामा को लेकर आज यही इंपॉर्टेंट अपडेट है।